हलो दोस्तों मैं हूँ सोनू आप सबी का तहीं दिल से सवागत करता हूँ और आज है यहाँ पे 12 दिन और आपको पता होगा मार्केट के अंदर हमने अपने आप से चेलेंज किया है कि भी 5000 रुपे से हम लोग यहाँ पे ट्रेडिंग स्टार्ट करेंगे और आने वाले 100 दिन नगेट हो आज मैं आपको सारा कुछ आज मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ क्योंकि आज का मार्केट काफ़ी खत्रनाक था और आज के दिन कई सारे लोगों ने आज यहाँ पे ओवर्ट्रेडिंग भी कियो कि कई सारे लोगोंने काफ़ी बड़ा नुक्सान भी क की आउगा क्योंकि मैं अक्सर कहता हूं, मंडे के दिन आपको lot size कम करना ची है, क्योंकि Monday और Friday, time day के काफी ज्यादा लगता है मेरे भाई, अगर आप लोग ना बाकी दिन आपना आप मान के चलता है, अगर ना कल की दिन आपना बड़े lot के साथ के साथ आ सकते हुं market में, लेक आज मैं बारवाद दिन हैं और अभी हम लोग लेपटोप के उपर जाके चेक करते हैं आज मैं प्रोफिट हो आज मैं लोस हुआ क्या हुआ कहां पर इंट्री की कैसा चार्ड बना सारा कुछ आज आपको डीटेल में सीखने को मिलने वाला है और आप लोग भी यहां पर कमें और आज मैंने आपर तीन ट्रेड लिए अभी आपको फिलाल यहां पर दो ट्रेड आपको यहां पर देखने को मिल रहा है लेकिन सेम इस्टाइक प्रैस के अंदर मैंने वापस यहां पर ट्रेड किया था तो वो ट्रेड के अंदर मुझे साथ 250 या 230 रुपे का असपास मु क्योंकि मुझे पता था भाई आज मंडे है और मार्केट जिस हिसाब से चल रहा था तो मुझे पता भाई बार बार अगर मैं अपना लेपटोप अगर अगर ओपन करूंगा तो मैं ओवर ट्रेडिंग कर लूँगा जो मेरे हाथ में 900 रुपे का प्रोफिट आ रहा है यह भी कई मेरे हाथ से ना निकल जाए और अभी मैं आपको चार्ट यहां पर दिखाऊंगा यहां पर और अभी हमारा यहां पर चार्ट ओपन हो रहा है निफ्टी 50 का देखो हम लोग सबसे बड इसी रेंज में बार बार आया तो यह वाला पेटन मैंने बना के फिर छोड दिया जैज बेकर बन कर दिया लैकिन इस टाम मैंने किया भी हदा अपना पेटन बनाय था और उसके बाद में ऐड़ मेरे अच्छी खासी मुमेंट मुझे यह पर देखने को मिली और सेम पेटन एक हमारा यहाँ पर बना, यहाँ पर भी एक C side का अच्छा कासा moment आए, लेकिन यह वाला moment और यह वाला moment आज मैं नहीं पकड़ा, क्योंकि over trading मेरी मुझे करना था नहीं, क्योंकि मेरे 3 trade हो गयते, चाहिए loss में हो, चाहिए profit में हो, क्योंकि मैंने अपना यहाँ पर एक अनु के बाद में आपका high skin candle काम आता है, अब यहाँ देखो, यह हमारा चोड़ setup है, कई सारे comment करते हैं भी आपना किस setup के तहट आप trade करते हो, तो यह हमारा चोड़ setup है, इसी के तहट market candle में trade करता हूँ, अगर आपको भी अगर चोड़ setup सेखना है, तो नीचे मैं इसका link दे second candle क्या बनी, red बनी, तो हमने यहाँ पर भी trade नहीं लिया, हमने trade कहाँ पर लिया, यह वाली candle बनती है, यह आपको green दिखाई दे रहे, जिससे यह वाली नीचे आते second candle के बाद में, तो हम लोग हमारा यहाँ पर trade करते हैं, और इसी candle के अंदर मैं आपर exit कर जाता हूँ, और आज यहाँ पर हमारा setup बनाता है, काफी लेट, तो हमारा setup बनाता है, यहाँ पर आके, लेकिन मैंने यहाँ पर entry ली नहीं, क्योंकि मेरा यहाँ पर तीन trade यहाँ पर अलड़ी हो चुके थे, तो फिर मैंने market के अंदर वहाँ पर trade करने का मन मेरा नहीं बना है, और आज market के हमारे setup किते थे अच्छे कासे trade बने थे, लेकिन मैंने वो moment को यहाँ पर नहीं पकड़ पाया, अभी आपने देखा भी आज का जो हमारा profit था, only for जो 900 रुपे आज पास आपको आज का हमारा profit यहाँ पर देखने को मिला, और हमारे आज तक कितना profit gain किया, क्या किया, उसका अगर हमने यहाँ पर एक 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 एक्सल सिट बना के रहा है, वो भी मापको यहाँ पर दिखा देता हूँ मैं, और भाई मापको यह कहना चाओ, अगर आप अनुसासन के साथ ट्रेड करोगे ना, जो को market है, जो को जिन्दा रहना सबसे important part, अगर आपने अपने पैसे को बचा लिया, तो सबसे important part, अगर आप अपने पैसे को नहीं बचा पर एक दिन में आप एक लाग का profit करे हो, अगले दिन आप दो लाग रुपे का नुक्सान करे हो, वो गलत है, आप अगर ट्रेड करे हो, आपको पता होना ची अगर आपने market से 10 रुपे का भी क्यों ना profit कि तो आपको पता होना ची भई मैंने कहां पर entry किये, ये सारी चीज़ आपको पता होनी चीए, और जिसने आप बड़े fund के साथ आओगे, मैं मार्केट आपको बार बार कहता हूँ, market के अंदर क्या होता है कि भई बार बार मैं आपको कहना चाहूँगा, market के अंदर क्या होता पहला दिन हमारा यहां पर लोस हुआ था बनलए 180 रुपय के लोस के साथ हम न्या पर शुरुआत कि थी तो भाई मुझे काफ़ घबराट हुँए भी यहाँ पर increase हो चुका है, तो अभी मैं only 4 यहाँ पर मलब 5,000 के साथ trade नहीं कर रहा हूँ, जितना जितना हमारा capital वहाँ पर increase होता जा रहा है, उसके हिसाब से मैं market के अंदर अभी trade कर रहा हूँ, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा